Ram Ram सभी को नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। तो आप लोग कैसे हो? मैं आशा करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बिंदास होंगे, अपनी अपनी पढ़ाई के अंदर बेस्ट होंगे। आज का जो अपना सेशन रहने वाला है एलडीसी 2024 पर 11 अगस्त को अपना एग्जाम है और आज सहित अगर अपने बात करें तो लगभग 30 दिन का समय अपने पास है। इन 30 दिनों में अपने क्या पढ़ें और क्या अपने छोड़ें, ताकि क्या है कि अपने जो सिलेक्शन है, टाइपिंग जो टेस्ट है, उस टाइपिंग टेस्ट के अंदर अपने को कॉल हो जाए। तो आज का सेशन इसी पर रहने वाला है। ज़्यादा से ज़्यादा सेशन को शेयर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अपना एग्जाम जो है एलडीसी का, ये 11 अगस्त को अपना एग्जाम होना है और लगभग निश्चित है, फाइनल है, 11 अगस्त को ही अपना एग्जाम होगा। अब अपने को इस दौरान जो है अंतिम समय के अंदर अपने को क्या पढ़ना चाहिए। अंतिम समय में देखो कि एक तो आपने जो फर्स्ट पेपर है, इस फर्स्ट पेपर के अंदर आपने क्या करना है कि फर्स्ट पेपर में अपने तीन सब्जेक्ट हैं। फर्स्ट पेपर में जीके का जो पार्ट है, जीके के पार्ट में अपने हिस्ट्री है, कल्चर है, इसके अलावा जियोग्राफी है और राजस्थान की राज व्यवस्था से कुछ पॉइंट है, ठीक है। इसके अलावा करंट अफेयर्स भी है और इंडियन जियोग्राफी से संबंधित एक या दो टॉपिक अपने इंडियन जियोग्राफी से है। आपने इस समय में जो आप राजस्थान जीके से संबंधित जो आपको पार्ट दे रखा है, ठीक है, एक पेपर आपको दे रखा है राजस्थान जीके का दे रखा है, इस पेपर में अभी तक जो आप पढ़ चुके हैं, ठीक है, उसे एक बार आप रिवीजन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। आपने, मैं आशा करता हूं कि आप एक या दो बार उसे जरूर पढ़ चुके होंगे, ठीक है। मतलब एक बार डिटेल से पढ़ने के बाद में उसका रिवीजन एक या दो बार और कर चुके होंगे, तो एक बार रिवीजन उसका जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। इसके अलावा आपने राजस्थान जीके में आपके टॉपिक वाइज जो पुराने जितने भी पेपर हैं, पुराने जितने भी पेपर हैं, चाहे वो हिस्ट्री का हो, चाहे वो कल्चर का हो, चाहे वो आपके जियोग्राफी का हो, चाहे वो राजस्थान की राज व्यवस्था के जो आपके एक या दो टॉपिक दे रखे हैं उनसे संबंधित हो, अपने कोई भी जो जीके से संबंधित अपने पार्ट है उसके पुराने पेपर आप इस समय सॉल्व जरूर करें, उसके आसपास का जो मैटर है उसे सॉल्व जरूर करें। और मैंने राजस्थान जीके के अंदर जो आपके आर्ट एंड कल्चर से संबंधित है, राजस्थान की कला व संस्कृति है, राजस्थान की कला व संस्कृति का जो पार्ट है, इस कला व संस्कृति के पार्ट को मैंने पूर्ण रूप से डिस्क्राइब कर दिया है। जो एलडीसी के ओल्ड पेपर हैं, पुराने जो पेपर हैं उनको, जो 2011 का पेपर है, ठीक है, 2013 का पेपर है और 2016 का पेपर और 2018 का पेपर, ये चारों पेपर मैंने बहुत बढ़िया तरीके से इनको डिस्क्राइब कर दिए। ऑब्जेक्टिव टाइप के इनके जो क्वेश्चन थे इन चार पेपरों में जो आ चुके थे उन्हें बहुत बढ़िया तरीके से मैं यहाँ पर सॉल्व करवा चुका हूँ। आप इन क्वेश्चनों को जरूर देखिएगा, ठीक है, आपको बेनिफिट मिलेगा। लगभग 10 से 12 क्वेश्चन जो अपने आर्ट एंड कल्चर के आते हैं वो लगभग अपने को यहाँ से मिल जाएंगे।
तो 2011, 2013, 2016 और 2018 का आर्ट एंड कल्चर के तो आप यहाँ से पेपर आराम से सॉल्व कर सकते हो, यहाँ से आराम से आप देख सकते हो और बढ़िया तरीके से इन क्वेश्चनों को आप कर लेना और आपको निश्चित रूप से एग्जाम में यह कि बेनिफिट मिलेगा, ठीक है, निश्चित रूप से आपको बेनिफिट मिलेगा। तो राजस्थान के आर्ट एंड कल्चर का जो पार्ट है ये पुराने पेपर आप अपने चैनल पर जाएं, प्ले लिस्ट के अंदर आपको क्लासें मिल जाएगी एलडीसी से संबंधित, आप वहां से जरूर देखिएगा। अगर फिर भी न मिले तो आप टेलीग्राम जो चैनल अपना GK With Purushottam जो मुदगल है, इस टेलीग्राम चैनल में लिंक अपने डाले हुए हैं, तो आप यहाँ से भी देख सकते हैं इन क्लासों को। तो टेलीग्राम चैनल जो है इसे ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा, ठीक है, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन जरूर कर लीजिएगा। इसी प्रकार से अपने राजस्थान इतिहास के, राजस्थान जियोग्राफी के, जो राज व्यवस्था के जो पॉइंट जो दे रखे हैं उनसे संबंधित क्वेश्चनों को आपने सॉल्व करना है। अब इस समय फर्स्ट पेपर में आपने राजस्थान जीके में तो केवल यही पार्ट आपने करना है, नया नहीं पढ़ना। अगर कोई टॉपिक आपने नहीं पढ़ा है तो आप ये नहीं कि आपने उस टॉपिक को तैयार करें, अब टॉपिक को तैयार करने का समय नहीं रहा, अब जो पढ़ा हुआ है उसे ही रिवाइज करना है, नया टॉपिक अपने को नहीं पढ़ना है। और जो टॉपिक आपने रिवाइज कर लिया उससे संबंधित पुराने क्वेश्चन कौन कौन से पेपरों में आए हुए हैं वो भी आपने चेक करने हैं, उन्हें आपने बहुत बढ़िया तरीके से देखना है, ठीक है। इसके अलावा अगर अपने बात करें तो विज्ञान का जो पार्ट है, विज्ञान के पार्ट में अपने बात की जाए तो तीनों पार्टों से लगभग एवरेज क्वेश्चन आते हैं। अपने फिजिक्स है, केमिस्ट्री और बायो। ज़्यादातर जो क्वेश्चन है वो बायो से आने के ज़्यादा आसार होते हैं। तो बायो जो है, इस बायो के जो टॉपिक है इन्हें बहुत अच्छी तरह से तैयार करें, ठीक है। जो जीव विज्ञान से संबंधित है और अपने वनस्पति विज्ञान से संबंधित जो पॉइंट है उनको बहुत बढ़िया तरीके से आपने तैयार करने हैं। जो अपने को दे रखे हैं टॉपिक है ना, जीव और वनस्पति से संबंधित दे रखे हैं, उनको बहुत अच्छी तरह से तैयार करना है। और इस समय जो टॉपिक आप पहले पढ़ चुके उन्हें तैयार करना। अगर मान लो कि आपने पहले जो है वो बायो अच्छी तरह से तैयार की है और बायो के साथ में आपने केमिस्ट्री को भी बहुत अच्छी तरह से तैयार किया, आपके दिमाग में था कि फिजिक्स मैं एग्जाम के समय पढ़ूंगा और अभी तक आपने अगर फिजिक्स को नहीं पढ़ा है तो अब मत पढ़ना, अब अपने पास समय नहीं है। अब आप ये करो कि जो आपने बायो और केमिस्ट्री के अंदर जो पढ़ा है ना, इसे बहुत अच्छी तरह से तैयार कर दो, बहुत ही शानदार तरीके से तैयार करोगे। और साथ में आपने क्या पढ़ने, इनके जो पुराने जो पेपर आ चुके हैं, पुराने जो क्वेश्चन आ चुके हैं जिन एग्जाम में, उन एग्जाम के पेपर भी आप पढ़ोगे। मार्केट के अंदर बहुत सी ध्यान रखना गाइडेंस इस प्रकार से आती है जिनमें पुराने पेपर सॉल्व किए हुए हैं, तो बहुत बढ़िया तरीके से उन्हें आप तैयार कर सकते हो। इसके अलावा अगर फिजिक्स या मान लो कि आपने फिजिक्स को अच्छी तरह से पढ़ लिया, केमिस्ट्री को पढ़ लिया, बायो को नहीं पढ़ा, तो एक बार बायो को छोड़ देना, बायो के पुराने पेपर ही सॉल्व करने हैं डायरेक्ट। जो सब्जेक्ट आपने छोड़ा है, जैसे मान लो कि फिजिक्स अभी तक आपने हाथ ही नहीं लगाया, मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे आपको बता रहा हूं, तो आप फिजिक्स के अब क्या करोगे कि केवल जो पुराने जो सॉल्वेट जो पेपर है ना, उन्हीं को सॉल्व करोगे, ठीक है। अब नया मैटर मत पढ़ने बैठ जाना, कहीं फिजिक्स के आप नोट्स खोल कर बैठ जाओ, कोई किताब खोल कर बैठ जाओ, तो आपको नुकसान होगा उसमें, क्योंकि नया मैटर तैयार करने का अपने पास समय नहीं है, ठीक है। इसी प्रकार से अपने गणित में अगर अपने बात करें तो गणित में अगर आपने अगर पांच प्रश्नावली सॉल्व कर चुके हो या छह प्रश्नावली सॉल्व कर चुके हो, अगर एक प्रश्नावली आपकी बच रही है तो उस प्रश्नावली को छोड़ देना, ठीक है, उससे सॉल्व मत करना। अगर नौ प्रश्नावली आपने बहुत अच्छी तरह से तैयार हैं, दसवीं अगर रह रही है तो दसवीं को रहने देना, ठीक है। नौ प्रश्नावलियों को इतनी अच्छी तरह से तैयार कर लो कि उनसे क्वेश्चन बाहर ना जाए, क्योंकि पचास क्वेश्चन आने हैं। एक प्रश्नावली की अगर मानते हैं जो छोड़ रहे हैं उससे तीन से चार क्वेश्चन आते हैं, तो आप तीन से चार क्वेश्चन करने के चक्कर में तीन से चार दिन अपने चले गए हैं। उस दौरान अपने पुराने टॉपिकों को रिवाइज करना बहुत आसान हो जाएगा। और इस दौरान मैथ, साइंस और राजस्थान जीके जो है, इन तीस दिनों में कम से कम ये होना चाहिए कि अपना दो बार रिवीजन लगना चाहिए, ठीक है, दो बार रिवीजन आपका होना चाहिए। तो गणित के भी यही रहेगा कि गणित में आप जितना प्रैक्टिस करोगे इस समय वही आपके लिए बेनिफिट रहेगा। और तीनों से अगर अपने बात करें भी राजस्थान जीके, विज्ञान और गणित, इन तीनों से अगर मैं बात करूं भी आपका जो स्कोर जाना चाहिए इन तीनों से संबंधित क्वेश्चनों में जाना चाहिए, तो मैं ये मानकर चलता हूं कि टोटल लगभग आप एक सौ दस क्वेश्चन के आसपास क्वेश्चन सॉल्व करके आओ, तब अपने मान सकते हैं कि टाइपिंग टेस्ट के बाद में अपने फाइनल जो ज्वाइनिंग है वो अपने को मिल सकती है। तो एक सौ दस प्लस क्वेश्चन आपके होने चाहिए, एक सौ दस प्लस क्वेश्चन जो है वो आपके होने चाहिए। अब अगर मान लो कि किसी की साइंस बहुत ज़्यादा कमज़ोर है तो उसे गणित और राजस्थान जीके में लीड करना पड़ेगा। गणित और राजस्थान जीके में ये मानकर चलो भी चालीस चालीस क्वेश्चन अगर करते हैं तो विज्ञान में आपके तीस क्वेश्चन होते हैं। जिनके विज्ञान और गणित बहुत अच्छी है तो उसे ध्यान रखना कि यहाँ पर अगर वो लीड कर रहा है तो यहाँ पर ध्यान रखना उसका कमजोर पार्ट रह रहा है, तो यहाँ पर चालीस चालीस लीड कर रहा है तो यहाँ पर तीस उसे लेकर आने ही होंगे, तभी अपने को ध्यान रखना कि टाइपिंग टेस्ट की कॉल होगी। इसके बाद में अपने एक पार्ट इसमें जो सेकंड पेपर रहता है, सेकंड पेपर जो है, सेकंड पेपर में आपने क्या करना है कि सेकंड पेपर में एक पेपर अपना कौन सा रहता है, हिंदी का रहता है, और एक पेपर जो है अपना किसका रहता है, इंग्लिश का रहता है। एक हिंदी का है और एक किसका है, इंग्लिश का अपने पेपर रहता है, ठीक है। एक पेपर अपना हिंदी का और एक किसका है, इंग्लिश का पेपर है। हिंदी में अपने पचहत्तर क्वेश्चन है और इंग्लिश में भी अपने कितने पचहत्तर क्वेश्चन है। ये मानकर चलना कि दोनों पेपरों में अगर अपने बात करें भी दोनों पेपरों में एग्रीगेट आपके जो क्वेश्चन जाने चाहिए वो लगभग कितने, एक सौ दस क्वेश्चन आपके जाने चाहिए। तो इनके मतलब जो सेकंड पेपर में दोनों जो सब्जेक्ट है हिंदी और इंग्लिश के, मतलब आपके एवरेज अगर हिंदी में आप पैंसठ क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो तो यहाँ पर आपके पैंतालीस बिल्कुल सही होने चाहिए, ठीक है, बिना नेगेटिव मार्किंग में बात कर रहा हूँ। यहाँ पर पचपन है तो यहाँ पर पचपन, यहाँ पर साठ है तो यहाँ पर पचास, ये ऐसा रेशो होना चाहिए। इंग्लिश आपको बराबर लेकर चलनी है। वही बात रहेगी कि अगर आपने इसमें जो टॉपिक अभी तक नहीं पढ़े, जैसे मान लो हिंदी में दो टॉपिक नहीं पढ़े तो आप उनको छोड़ देना, अगर एक एक दो दो क्वेश्चन आते हैं तो उन्हें छोड़ दोगे आप, इस समय ड्रॉप आउट कर दोगे, नए पार्ट को मत पढ़ो। कहीं आपने एग्जाम के अकॉर्डिंग सोच रखा हो उन पार्टों को पढ़ने के लिए भी अपने एग्जाम के समय ये बड़ा टॉपिक है, याद नहीं रहेगा, अपने पढ़ें तो उसे छोड़ देना इस समय। हाँ, कोई छोटा टॉपिक है और आपने ये सोचा भी है अपने सिर्फ मात्र एक घंटे का टॉपिक है और एक घंटे में अपने तैयार कर सकते हैं, तो उस टॉपिक को आप जरूर पढ़ सकते हैं, ठीक है। कोई बड़ा टॉपिक है उस बड़े टॉपिक को इस समय मत छेड़िएगा, आप जो पहले पढ़ चुके केवल उसी को रिवाइज कीजिएगा। इसके अलावा आप इनके प्रैक्टिस जो पेपर है ना, मतलब पुराने जो पेपर अपने हो चुके हैं, इनके क्वेश्चन पेपर आपको मार्केट में मिल जाएंगे, उन्हें सॉल्व जरूर कीजिएगा, प्रैक्टिस सेट एक जरूर लगाइएगा, ठीक है। तो ये इस समय कारगर साबित होगा। तो आपने नया मैटर नहीं पढ़ना, पुराना जो अभी तक पढ़ चुके हो। नया मैटर का मतलब ये है कि कोई नया टॉपिक आप सॉल्व नहीं करोगे, आप जो अभी तक पढ़ चुके हो केवल उसी को रिविजन करते जाओगे। अब अगर अपने बात करें कि पेपर में अभी बात की जाए तो अपने ये मानकर चलो कि फर्स्ट पेपर और जो सेकंड पेपर है दोनों का मिलाकर दोनों का मिलाकर आपके पास लगभग 220 प्लस क्वेश्चन आपके पास अच्छी तरह से रहने चाहिए बिना नेगेटिव मार्किंग। मतलब नेगेटिव मार्किंग होने के बाद आपके पास 220 क्वेश्चन बचने चाहिए, तो अपने टाइपिंग टेस्ट में अपने को कॉल है, ठीक है। एक तो ये बात ध्यान रखनी है। दूसरा क्या रहेगा कि जो ऑप्शन रहेंगे अपने सामने, ठीक है, ये ऑप्शन कितने रहेंगे, पांच रहेंगे, ए बी सी डी और ई रहेगा। आपने चार जो ऑप्शन है इसमें तो आपके आंसर हैं, जो आपका राइट आंसर होगा वो आपने इसमें से टिक करना है। अगर आप किसी क्वेश्चन का आंसर नहीं देते हो तो उसमें आपने ई ऑप्शन जो है वो फिल करना ही पड़ेगा। अगर आप ई ऑप्शन नहीं फिल करते हो तो ध्यान रखना कि कॉपी आपकी चेक नहीं होगी, ओएमआर जो आपकी चेक नहीं होगी। दस क्वेश्चन से अगर आपने अधिक इस प्रकार के क्वेश्चन छोड़ दिए तो आपके ओएमआर सेट चेक नहीं होगी। इसके अलावा अगर अपने बात करें तो नेगेटिव जो मार्किंग है, नेगेटिव मार्किंग से अपने को बचना है, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग कितनी है, वन थर्ड है। अगर आपका एक क्वेश्चन गलत होता है तो उसका वन थर्ड काट लिया जाएगा, ठीक है, वन थर्ड काट लिया जाएगा। नेगेटिव मार्किंग से आपने एलडीसी के एग्जाम में जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा बचना है। कोशिश करो कि जो आप पढ़कर गए हो, जो आपने तैयार किया है उसी मैटर में से अगर अपने आते हैं तो उसे सॉल्व करना है, आपने तुक्का नहीं लगाना, क्योंकि इससे क्या रहेगा कि आपको नुकसान हो सकता है, ठीक है। आप मान लो कि फर्स्ट पेपर के अंदर आपने लगभग 100 क्वेश्चन सही किए और आप आगामी 10 क्वेश्चन सही करने के चक्कर में 20 क्वेश्चन ऐसे उठा लेते हो जो नेगेटिव हो जाते हैं, तो जो 100 क्वेश्चन सही किए हैं वो भी उनमें से लेकर चला जाएगा वो, ठीक है। ऐसा नहीं करना। अगर आपको 100 क्वेश्चन आ चुके हैं, 105 क्वेश्चन आ चुके हैं तो आप वहाँ पर रुक जाइएगा, सेकंड पेपर का इंतजार कीजिए। सेकंड पेपर में हो सकता है कि थोड़ा ईजी आ जाए और सेकंड पेपर आपको बहुत अच्छा हो जाए, ठीक है। तो ये जरूर चीज़ देखनी है, ठीक है। उसके बाद अपने बाद में बात करेंगे जब आपका एग्जाम होगा, उसके बाद तय अपने तय करेंगे भी एग्जाम के अकॉर्डिंग अपने देखते हैं भी किस प्रकार का पेपर है, उस पेपर पर अपने विश्लेषण करेंगे, ठीक है। तो उस पेपर के आधार पर अपने भी कुछ अनुमान रहता है भी इतने क्वेश्चन वाले जो है उनको टाइपिंग टेस्ट हो सकता है। हालांकि अधीनस्थ बोर्ड के जो भी कट ऑफ के अनुमान लगाए गए हैं, अधीनस्थ बोर्ड की कट ऑफ उससे ऊपर ही गई है, ठीक है। तो ये मानकर चलना कि जो भी अपने कट ऑफ देते हैं तो उससे ऊपर ही मानकर चलना, पाँच छः प्रतिशत ऊपर ही जा रही है। अगर पिचपन है तो साठ जा रही है, साठ है तो पैंसठ जा रही है, पचास है तो पिचपन जा रही है। ये लगभग अपने अधीनस्थ बोर्ड की कट ऑफ ऊपर ही जा रही है, ठीक है। जो सोचा उससे ऊपर ही जा रही है। जो पेपर का स्तर था उस पेपर के स्तर को अगर देखा जाए तो उतनी कट ऑफ नहीं जानी चाहिए जैसे जूनियर अकाउंटेंट में गई है। आपने जूनियर अकाउंटेंट में पचास और पचपन के बीच में रहना चाहिए था, लेकिन मेरिट गई है कहाँ तक, पैंसठ तक गई है, तो अनुमान ही नहीं लगा सकते थे, ठीक है। भी इस प्रकार का पेपर पेपर का जो लेवल था, सेकंड जो पेपर है सब्जेक्ट का, वो थोड़ा सा टफ था, ठीक है, लेकिन फिर भी बहुत अच्छा हाई कट ऑफ गई। तो पेपर के आधार पर अपने को लगभग पता लग जाता है, फिर भी बोर्ड की अंतिम कट ऑफ मानी जाती है, ठीक है। तो आपने इस समय जो पढ़ा है उसे केवल आपने रिवाइज करना है और आपका एग्जाम जो है वो कब है, ग्यारह अगस्त को है, और ग्यारह अगस्त के लिए आप तैयार रहें, ठीक है, बहुत बढ़िया तरीके से, क्योंकि आपके सामने ग्यारह अगस्त आने ही वाला है, ठीक है। ज़्यादा समय नहीं बचा है अपने पास, तीस दिनों का समय, और इन तीस दिनों के अंदर बेहतरीन से बेहतरीन तैयारी कीजिए, आपको निश्चित रूप से मंजिल मिलेगी, ठीक है। अंतिम दो पंक्तियां एलडीसी वालों के लिए, चलता रहूंगा अपने पथ पर चलने में माहिर बन जाऊंगा, चलता रहूंगा अपने पथ पर चलने में माहिर बन जाऊंगा, या तो मंजिल मिल जाएगी या अच्छा मुसाफिर बन जाऊंगा। एक और कि अगर आपको आर्ट एंड कल्चर में, राजस्थान कला व संस्कृति में अगर कोई टॉपिक टफ लगता है और वो टॉपिक आपको थ्योरिकल टाइप में, ऑब्जेक्टिव टाइप के अंदर अगर आपको चाहिए, यूट्यूब पर भी सर इसकी क्लास लगा दो, तो आप मेन कमेंट बॉक्स के अंदर कमेंट करके ज़रूर बता दीजिएगा मुझे भी सर हमें ये टॉपिक करवा दिया जाए, तो मैं वो टॉपिक यूट्यूब पर करवा दूंगा थ्योरिकल टाइप के अंदर, ठीक है, और ऑब्जेक्टिव टाइप में। तो राजस्थान कला व संस्कृति, राजस्थान कला व संस्कृति के अंदर आपको कोई भी अगर टॉपिक टफ लग रहा है या उसे इजी तरीके से आपने समझना है तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, ठीक है। आप मुझे व्हाट्सअप नंबर पर भी मैसेज कर सकते हो और वहाँ पर यूट्यूब की जो ये सेशन समाप्त होगा वहाँ पर भी आप कमेंट करके मुझे बता सकते हो, ठीक है भी। तो नेक्स्ट सेशन में आपसे मुलाकात करेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।